कोरोना वायरस जब चरम पर था तब पूरा देश कोरोना वायरस से लड़ रहा था, इससे पीछा छुड़ाने की कोशिश कर रहा था। इस बीच बिहार में कोरोना से निपटने के साथ ही कुछ और भी चल रहा था और ये कुछ और कोरोना वायरस के टेस्ट में फर्जीवाड़े के रूप में सामने आया, जिसे बड़ा घोटाला बताया जा रहा है। nitish kumar ने जांच के लिए 12 टीमें गठित की हैं और कहा है कि फर्जीवाड़े करने वालों को छोड़ा नहीं जाएगा। वहीं से लेकर सियासत भी तेज हो गई है। आरजेडी नेता tejashwi yadav ने nitish kumar पर हमला बोलते हुए बिहार में इसे बड़ा घोटाला बताया है। बिहार में कोरोना टेस्टिंग के दौरान गड़बड़ी का मामला आज एक बार फिर बिहार विधानसभा में उठा। दरअसल विधानसभा में प्रश्नोत्तर काल के दौरान आरजेडी विधायक ललित यादव ने सरकार से इस मामले में की गई कार्रवाई को लेकर जवाब मांगा था। स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey ने सदन में बताया कि इस मामले में कई जिलों के अंदर जांच कराई गई, लेकिन जमुई को छोड़कर और कहीं गड़बड़ी सामने नहीं आई। स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey ने कहा कि दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई भी की गई है। इसके बाद ललित यादव ने सदन में मांग रखी कि विधानसभा कमेटी से गड़बड़ी की जांच कराई जाए। स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey ने विपक्षी विधायक की इस मांग को खारिज कर दिया, जिसके बाद नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav भी सदन में उठ खड़े हुए। tejashwi yadav ने कहा कि विधानसभा में सरकार ने पहले ही कमेटी बनाने की बात कही थी। सभी दलों के नेताओं को उस कमेटी में रखने की बात कही गई थी और इस कमेटी को कोरोना से निपटने के लिए जवाबदेही लेने की बात हुई थी, लेकिन उसका कुछ भी नहीं हुआ। tejashwi yadav ने कहा कि सरकार को इस मामले में उदासीनता की वजह है कमेटी बनाकर पहल करनी चाहिए। tejashwi yadav को जवाब देते हुए स्वास्थ्य मंत्री mangal pandey ने कहा कि नेता प्रतिपक्ष की तरफ से जो सुझाव दिए गए थे उस पर सरकार ने अमल किया है। कोरोना नियंत्रण को लेकर हुई बैठक में tejashwi yadav भी शामिल हो चुके हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।